नमस्कार आप देख रहे हैं गुद मॉर्णीं टीवी और मैं हूँ आपके साथ कंच्वर रिवा शेहर के जान टॉवर नो पार्किंग जोन में वहान खड़ा करना लोगों को महंगा पड़ गया रिवा में ट्रैफिक पुलस ने चलानी कारवाही करते हुए 500 से लेकर 1000 रुपय तक के चलान काट दिये ट्रैफिक सुबधार दिली तिवारी ने जानकारी देते हुँ बताया कि लोगों से बार बार नो पार्किंग में वहान ना खड़ा करने का नुरोट किया गया नो पार्किंग जोन बना कर वेरिकेटिंग भी की गई पावजूद इसके लोग सड़कों पर वहान खड़ा कर गया वागबन पर रवधान करते हैं उनके किलाव चलानी कारवाही की जारी है कारवाही में 1000 से लेकर के मिनीमाम 500 रुपय के चलान काटे जारह है इसके साथ कागजार भी चेक किये जारह है पॉलिशन बीमा रजिस्ट्रेशन की चेकिंग में डॉक्यूमेंट नहीं पाय जाते हैं तो उनके विरुद भी चलानी कारवाही की जारी है आपको बता दिंगे यात्यात पुलिस के द्वारे डगातार शेहर को जाम मुक्त बनाने के प्रयास जारी है देखिए जॉन टावर के पास हमने एक बहुत अच्छी बिवस्ता दिये हमारे वरिष्ट दिकारियों ने बहुत अच्छी बिवस्ता दिये है यहां पर नो पार्किंग के बोर्ड लगे हुए है उसके अंदर जो है पार्किंग करनी उसके बाजू भी हमने पार्किंग बना के दिये है इसके बावजूत लोग रोड पे गाड़ी खड़ी कर देते हैं जिससे आने जाने वालों को बहुत मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है इस मुसीबत से निजात दिलाने के लिए हमको आदेश प्राप्त हुआ है कि जो गाड़ियां रोड पे खड़ी होती है उनको पकड़ करके क्रें से उनको टांग करके ठाने ले जाना है फिर उनके डाकुमेंट वेरिफिकेशन करना उन पर चालानी कारवाई करनी है लोगों से रोदे की जोन टावर के पास में जो पार्किंग का इस्थान है वहां पर गाड़ी खड़ी करें फालतों में गाड़ियां सड़के किनारे खड़ी ना करें आया दिन एक्सिदेंट होते हैं गंबीर दुरगटना किसी भी द काजरी विना व्हता है वहां भी निर्फर निर्फर करता है कि इसके आप माड़ियां खड़ी खाड़ी खुड़ी कराना है श्री श्यक्ति ग्रह अध्यग के साथ हमारी लक्षं हर बिरोजगार को रोजगार उपलब्द कराना है थे कई दो-सो प्रकार की च्चोटी आनकारी के लिए आज ही कॉल करें 7024 159 599 ISO Certified श्रीशक्ति ग्रह उत्योग यादवधर्म काटा के पीछे उतारी सतना मध्यदेश